Hello Dosto नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम best intraday trading tips for tomorrow के लिए जो INTRADAY की टिप्स है उसमें जो भी रिकमेंडेशन रहेगा उसके रिलेटेड अपन बात करने वाले हैं, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों के लिए मैंने तीन वीडियो अपलोड कर दिए, जैसे टुडे बैंकिंग सेक्टर में क्या मोमेंटम हुआ, बजाज फाइनेंस आज क्यों भागा और शेयर होल्डर बर्बाद हो गए, एक कंपनी का जो प्राइस है वो पूरी तरीके से जीरो हो जाएगा। तो ये तीनों वीडियो को आप जाके हमारी प्लेलिस्ट में चेक करके देख सकते हो, ठीक है। वहीं पर आप लोगों ने अगर Profit guru channel को फर्स्ट टाइम विजिट किया है डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए। अगर आप लोगों को हमारे साथ ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों upstox एंड Angel broking का लिंक दिया है, आप वहां पर जाइए, ईजिली तरीके से demat account open करवाइए और हमारे साथ फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट करिएगा। और नीचे ही टेलीग्राम का भी लिंक दिया है, वहां पर जाके ज्वाइन हो जाइएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मार्केट अपडेट दे देता हूँ, क्या है आज का मार्केट अपडेट। तो ट्रेडर्स यहाँ पर आप देख सकते हो मार्केट अपडेट में ये बात है कि दोस्तों आज भी मार्केट ने अपना ऑल टाइम का मतलब अभी तक का हाई बना चुका है। मतलब अगर आप देखेंगे तो बारह हज़ार नौ सौ अड़तीस के लेवल पे बंद हुआ है, ठीक है, करीबन zero point five zero percent की तेजी। वहीं पर अगर प्रीवियस मतलब आज का स्टॉक के मोमेंटम की बात करते हैं तो करीबन छब्बीस स्टॉक पॉजिटिव थे, चौबीस स्टॉक नेगेटिव देखने को मिले। वहीं टॉप गेनर की लिस्ट अगर देखेंगे महिंद्रा एंड महिंद्रा अगर आज तो मजा ला दिया, दस परसेंट की तेजी, टाटा मोटर्स नौ परसेंट की तेजी, Bajaj finance, Bajaj Finserv, IndusInd bank and L N T ये टॉप गेनर थे दोस्तों आज के मार्केट के। वहीं टॉप लूजर की बात करता हूं, बीपीसीएल आज भी गिरावट देखने को मिली, Hindalco, doctor Reddy, Titan, TCS ये सभी कंपनियों में दोस्तों जोरदार हमें गिरावट देखने को मिली है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों जो दो स्टॉक है आप लोगों के लिए प्रॉपर टेक्निकल फंडामेंटल के एनालिसिस के थ्रू लेके आया हूँ, proper target and stop loss आप लोगों को समझाऊंगा। आप एक एक चीज़ को नोट डाउन करिएगा, किसी भी स्टॉक से रिलेटेड चीज़ें पूछना है नीचे कमेंट करिए, कमेंट का प्रॉपर तरीके से आप लोगों को रिस्पॉन्स दिया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो फर्स्ट स्टॉक जो है वो फाइनेंस सेक्टर से है, ठीक है, नॉन एनबीएफसी सेक्टर से, जिसका नाम है चोला फाइनेंस। चोला फाइनेंस का अगर आप मोमेंटम देखोगे आज के दिन में तो करीबन सवा चार परसेंट की तेजी देखने को मिली है। क्लोजिंग प्राइस देख रहे हो तीन सौ छत्तीस रुपये दस पैसे, ठीक है। वहीं पर अगर प्रीवियस क्लोज की बात करता हूँ तीन सौ बत्तीस रुपये पचास पैसे, स्टॉक ओपन हुआ दोस्तों तीन सौ इक्कीस रुपये पंचानवे पैसे, हाई लगा रहा तीन सौ चालीस का और लो लगा रहा तीन सौ सत्रह रुपये का। अगर हम इसे हाई और लो से कंपेरिजन करते हैं तो अप्रोक्सीमेट बीस से बाईस पॉइंट का हमें मूवमेंट देखने को मिल रहा है। वहीं अगर मैं आपको बात करता हूँ ट्रेड क्वांटिटी, मतलब जो नंबर ऑफ शेयर में ट्रेड वॉल्यूम जनरेट हुआ, करीबन इक्यानवे लाख क्वांटिटी का ट्रेड वॉल्यूम देखने को मिला है। ये बेस्ट रहता है दोस्तों INTRADAY में स्टॉक सिलेक्ट करने में। बावन बिक का हाई एंड बावन बिक का लो चेक कर सकते हो, काफ़ी अच्छा है स्टॉक का बावन बिक का हाई और बावन बिक का लो। देखिए स्टॉक काफ़ी करीब आ चुका है अपने बावन बिक के हाई के, होता तो आज के दिन ही ब्रेक कर देता। आप देखते हैं चार्ट पे कि अगर कल के दिन क्या ब्रेक कर पाएगा या नहीं। डिलीवरी पैटर्न चेक करते हैं दोस्तों, करीबन तेईस परसेंट की डिलीवरी पैटर्न है।
आप अगर देखेंगे तो तेईस दशमलव सड़सठ परसेंट की क्वांटिटी में अगर आप देखेंगे तो इक्कीस लाख अट्ठावन हज़ार सात सौ पैंतालीस क्वांटिटी हमें देखने को मिल रही है आज के दिन में डिलीवरी। मतलब काफ़ी अच्छा इंटरेस्टिंग डाटा हमें देखने को मिल रहा है चोला फाइनेंस का, ठीक है। अब चलते हैं चार्ट पे, चार्ट पे क्या मोमेंटम मिलता है ये भी अपन देख लेते हैं। तो ट्रेडर्स यहाँ पर आप देख सकते हो चोला फाइनेंस का जो चार्ट है वो काफ़ी स्मूथली तरीके से ट्रेड होते हुए देखने को मिला है। देखिए जिस प्रकार से बाइंग हुआ, ठीक है, बाइंग के बाद एक नया रजिस्टर बना, फिर इतने ही ट्रेडर्स ने यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करवाया। प्रॉफिट बुकिंग के बाद यहाँ पर क्या हुआ, स्टॉक में एक सपोर्ट बना, ठीक है, एक छोटा सा सपोर्ट बना, उसके बाद एक फिर नया रजिस्टर बना, फिर प्रॉफिट बुकिंग, फिर एक नया रजिस्टर बना, यहाँ पर आप देख सकते हो। देन उसके बाद यहाँ पर गिरावट आ गई थी, मतलब प्रॉफिट बुकिंग के बाद गिरावट, लेकिन एक बार फिर से नया रजिस्टर बनता जब तक मार्केट ऑफ हो चुका था। लेकिन इसी बेस पे हो सकता है कि ये नया नया रजिस्टर मतलब कल नया बावन बिक का ही हमें देखने को मिल सकता है, तो इसके भी आप पे कल ट्रेड कर सकता है। पाँच दिन का अगर हम डाटा देखते हैं तो पाँच दिन के डाटे में करीबन नौ से साढ़े नौ परसेंट की तेजी है। एक महीने की अगर मैं बात करता हूँ तो एक महीने में चालीस परसेंट की तेजी है। पॉइंट में अगर देखोगे तो करीबन नब्बे से सौ पॉइंट की। और छः महीने के रिटर्न की अगर मैं बात करता हूँ, छः महीने में अप्रॉक्सीमेट वन सेवेंटी परसेंट का स्टॉक ने रिटर्न दिया है। अगर आप पॉइंट में देखोगे तो दो सौ से करीबन दो सौ दस पॉइंट का मूवमेंट हमें देखने को मिल रहा है इस स्टॉक में। तो मतलब काफ़ी अच्छी तरीके से स्मूथली ट्रेड कर रहा है दोस्तों। अगर मैं बात करता हूँ लॉन्ग टर्म की कंडीशन की, स्विंग ट्रेड की, या सिक्स महीने की, मतलब छः महीने में जो होल्डिंग पीरियड रहता है किसी ट्रेडर्स का, किसी इन्वेस्टर का, उसके लिए भी काफ़ी एक्टिव मूवमेंट करके दे रहा है चोला फाइनेंस, ठीक है। तो आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा दोस्तों कि हम इसी बिहाफ पे कल स्टॉक में बाइंग पोजीशन बना के काम करेंगे, क्योंकि स्टॉक में जो चीज़ें बनी है आप देखेंगे यहाँ पर भी बाइंग हुआ, प्रॉफिट बुकिंग के बाद फिर बाइंग हुआ, फिर यहाँ पर भी अगर देखेंगे प्रॉफिट बुकिंग के बाद बाइंग हुआ, लेकिन जब तक मार्केट क्लोज हो चुका था, ठीक है। तो चलिए टारगेट एंड स्टॉप लॉस बता देता हूँ। तो traders target and stop loss बताने से पहले एक बार मैं फिर से बोलना चाहूँगा, अभी तक आपने हमारे अकॉर्डिंग ट्रेडिंग या डीमेट अकाउंट नहीं ओपन किया तो आप अपस्टॉक एंड Angel broking में कर सकते हो और हमारे साथ फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक। देन टेलीग्राम ग्रुप भी अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो जाके फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। देखिए मोमेंटम से हिसाब से स्टॉक को बाइंग पोजीशन काफ़ी थोड़ा सा पास देना पड़ेगा, मतलब अगर मैं बात करता हूँ तो अप्रॉक्सीमेट तीन सौ अड़तीस पे आप बाय कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर अगर आप बाय करोगे तो आपको काफ़ी अच्छी खासी कंडीशन में पोजीशन मिल सकती है। टारगेट की मैं बात करता हूँ, देखिए स्टॉक मोमेंटम करता है, लेकिन अपन चार से मतलब एक से डेढ़ परसेंट का अगर टारगेट लेते हैं, मतलब तीन सौ चौवालीस, तीन सौ चौवालीस का अपना टारगेट रहेगा, काफ़ी एक्टिव ट्रेड होगा छः पॉइंट का। एसएल की अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों तो आप एसएल लेके चलते हो करीबन तीन सौ पैंतीस, तीन पॉइंट का एसएल, छः पॉइंट का अपना टारगेट। जो बाइंग पोजीशन है उसको नोट डाउन करिए, जो सेलिंग पोजीशन है उसको भी डाउन करिए और यहाँ पर जो आप लोगों के लिए स्टॉप लॉस है उसको भी प्रॉपर तरीके से नोट डाउन करके चलिए। अब आप लोगों को नहीं भी समझ में आता है तो फिर आप लोग आपके फाइनेंशियल एडवाइज़र या ब्रोकर से भी कंसल्ट कर सकते हैं या हमें भी कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए सेकेंड स्टॉक के ऊपर लेके चलता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप चेक कर सकते हो आप लोगों के लिए जो फर्स्ट स्टॉक है, सॉरी सेकंड स्टॉक है बैंकिंग सेक्टर में, जिसका नाम है आईसीआईसीआई बैंक, ठीक है। मूवमेंट अगर देखेंगे तो करीबन आज हमें ढाई परसेंट के मूवमेंट के साथ बंद होते हुए देखने को मिला है। करीबन पॉइंट में देख रहे हैं तो करीबन दस से ग्यारह पॉइंट की तेजी है। क्लोजिंग प्राइस देख रहे हो चार सौ संतानवे रुपये पैंतीस पैसे, प्रीवियस क्लोज चार सौ छियासी रुपये चालीस पैसे, ओपन हो रहा है दोस्तों चार सौ अट्ठासी रुपये, हाई लगा रहा है चार सौ निन्यानवे पे और लो लगा रहा है चार सौ छियासी रुपये पच्चीस पैसे। ओपन और हाई को देखोगे तो अप्रॉक्सीमेट चौदह से पंद्रह पॉइंट आपको मूवमेंट करते देखने को मिलेगा स्टॉक। मतलब अगर देखें तो तीन से साढ़े तीन परसेंट का मूव ईजिली तरीके से स्टॉक ने किया है। वहीं पर आप देख सकते हो दोस्तों वॉल्यूम ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से स्टॉक में बढ़ता है। करीबन आप देखेंगे तो पौने तीन करोड़ लाख का, सॉरी पौने तीन करोड़ क्वांटिटी का हमें trade volume number of share में देखने को मिला है। अब देखिए स्टॉक कितना शानदार मूव करा है, कहां पर आ गया चार सौ संतानवे पे। बावन बिक का हाई कितना है दोस्तों, तीस दिसंबर को स्टॉक ने बावन बिक का हाई लगाया था दो हज़ार उन्नीस में पाँच सौ बावन रुपये का। तीस दिसंबर आने में अप्रॉक्सीमेट दोस्तों पूरे पूरे चालीस दिन बचे हैं। चालीस दिन में हो सकता है हमें यहाँ पर नया बावन बिक का हाई देखने को मिल सकता है, जिस प्रकार से मार्केट में ग्रोथ है, जिस प्रकार से स्टॉक में ग्रोथ है, ठीक है। वहीं बावन बिक का लो तो काफ़ी पीछे छोड़ के आ चुका है स्टॉक, जो आप देख सकते हो, ठीक है। अगर आज की मैं आप लोगों को डिलीवरी पैटर्न दिखाता हूँ तो करीबन तिरतालीस परसेंट की डिलीवरी पैटर्न है। परसेंटेज में अगर देखेंगे तो एक करोड़ बयालीस लाख सैंतीस हज़ार एक सौ एक क्वान्टिटी, मतलब दोस्तों जो चीज़ें चाहिए रहती है इंट्राडे में सपाट, वो अपने को देखने को मिल रही है इस स्टॉक में, ठीक है। अब चलिए चार्ट पे क्या मूव मिलता है ये भी देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कहीं कहीं अपने को चार्ट पे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है, जिस प्रकार से आपको बताने की मैं कोशिश करूंगा। तो बाइंग हुआ, ठीक है, एक नया रेजिस्टेंस, सडनली प्रॉफिट बुकिंग, यहाँ पर आके एक सपोर्ट बनाया, ठीक है। सेम उसी के वहाँ पर जहाँ पर स्टॉक ने ओपन किया वहीं पर स्टॉक ने अपना लो भी बनाया। सडनली मूव आया, यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग, फिर स्टॉक ने एक नया सपोर्ट बनाया, फिर स्टॉक में एक नया रजिस्टर। मतलब अगर देखेंगे तो स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग जो बाइंग हो रहा था पूरा वॉल्यूम के साथ वही प्रॉफिट बुकिंग पे भी जा रहा था, मतलब काफ़ी एक्टिव ट्रेड कर रहा था स्टॉक। पाँच दिन में मूवमेंट बताता हूँ स्टॉक में तो करीबन साढ़े तीन परसेंट का है। एक महीने में जो स्टॉक ने रिटर्न दिया है करीबन उन्नीस से साढ़े उन्नीस परसेंट का। छः महीने की ग्रोथ की अगर मैं बात करता हूँ, छः महीने में पैंसठ परसेंट से ज़्यादा स्टॉक ने प्रॉफिट दे चुका है पोर्टफोलियो में। पॉइंट में बात करेंगे तो करीबन एक सौ से 200 पॉइंट तक का रिटर्न स्टॉक ने दे चुका है, ठीक है। तो आप लोगों को मैं बताने की कोशिश करूंगा दोस्तों, इसका भी सेम वही है कि देखिए यहाँ पर प्रॉफिट बुक हुआ, स्टॉक ऊपर जाके गिरा, ठीक है। यहाँ से सडनली जो मूव आया वो स्टॉक को कल की डेट में ऊपर ले जा सकता है, ठीक है। तो इसके लिए अपने को कल स्टॉक को बाय करके चलना पड़ेगा। तो बाय थोड़ा पास से करेंगे, टारगेट भी पास में रखेंगे, तो अपने लिए काफ़ी जल्दी प्रॉफिट बुकिंग जोन बन सकता है, ठीक है। तो चलिए टारगेट एंड स्टॉप लॉस बता देता हूँ। तो ट्रेडर्स नोट डाउन करिएगा target and stop loss. Position बनाने से पहले आप लोगों को मैं एक बार फिर से बता देता हूं कि देखिए मोमेंटम जनरेट होता है, उसके बाद ही आप स्टॉक में पाँच सौ एक रुपये से पोजीशन बनाइएगा, ठीक है। करीबन पाँच सौ सात का टारगेट लेके चलेगा, ये अपने लिए बेस्ट लेवल हो सकता है। टारगेट के बाद आप स्टॉप लॉस रख सकते हो दोस्तों करीबन चार सौ अंठानवे, मतलब अपने लिए तीन रुपये का एस एल है, छः रुपये का टारगेट है। मतलब दोनों ही स्टॉक में सेम मोमेंटम के अकॉर्डिंग दोनों स्टॉक में छः छः पॉइंट का टारगेट है, तीन तीन पॉइंट के एस एल और दोनों स्टॉक बाई साइड के। ये अपने लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग हो सकता है। अब मैं आप लोगों को पहले बता देता हूं दोस्तों, दोनों ही स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए बेस्ट है। आप दोनों स्टॉक में आंख बंद करके भी अगर पोजीशन बनाते हो तो आप लोगों को काफ़ी अच्छी पोजीशन भी मिलेगी और काफ़ी अच्छा रिटर्न भी लॉन्ग टर्म में मिलेगा। दोनों स्टॉक के चार्ट आपने छः छः महीने के देती है, आपने काफ़ी अच्छा रिटर्न आपने देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब मैं वीडियो को क्लोज करता हूँ। वीडियो क्लोज करते समय यही बोलूँगा, आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि डेली बेसिस पे इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट आप लोगों तक लाता रहता हूँ। Thank you दोस्तों।